हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? आज हम लोग Philip Larkin की पोयम Church Going पढ़ेंगे। This is very beautiful poem and this is included in UPHESC Higher education Assistant Professor in English and this is also included in B A second Semester. तो चलिए हम लोग पढ़ते हैं। पढ़ने से पहले मैं बताना चाह रही हूँ कि Philip Larkin ने यह पोयम तब लिखी थी जब सेकेंड वर्ल्ड वार, जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, तो उस, उस स्थिति को देख करके, उस जो नज़ारा था समाज का, दुनिया का, उसको देख करके क्या हुआ था, गॉड पर बिलीव नहीं रह गया था, लोग भगवान पर विश्वास नहीं कर रहे थे, इसलिए वो चर्च नहीं जा रहे थे, इसलिए इसका पूरा नाम Church Going रखा गया है। Church Going मतलब चर्च से विश्वास चला जाना, ठीक है। तो इस थीम को लेकर कवि ने यह पोएम लिखी है। चलिए पढ़ते हैं। Once I am sure there is nothing going on, जब मैं श्योर हो जाती, हो जाता हूँ कि देयर इज नथिंग, कि चर्च के अंदर कुछ नहीं हो रहा है, कोई भी दे-, कार्य नहीं हो रहा है, तब मैं क्या करता हूँ, आई स्टेप इनसाइड, तब मैं अंदर जाता हूँ, and letting the door, door thud shut, और दरवाजे को थर्ड मीन्स बहुत तेरी-, तेजी से आवाज़ करके बंद कर देता हूँ। अनदर चर्च, और एक चर्च के बाद दूसरे चर्च जाता हूँ, वहाँ मैं क्या पाता हूँ, matting, seats and stone. Matting में आपका चटाइयाँ हैं, सीट्स होती हैं, मैं वहाँ ये देखता हूँ, पत्थर देखता हूँ, एंड लिटिल बुक्स, और छोटी-छोटी जो बुक्स हैं, रिलीजियस बुक्स हैं, उन्हें देखता हूँ। स्प्रॉलिंग ऑफ फ्लावर्स, फूलों की पंखुड़ियाँ जो पड़ी हुई हैं उन्हें मैं देखता हूँ। कट फॉर संडे, जिसे संडे के लिए बिखेरा गया था, फूल से तोड़ा गया था, उन पंखुड़ियों को देखता हूँ, लेकिन अब वो कैसी हो गई हैं, ब्राउनी, ब्राउनिश नाउ, अब वो भूरी हो गई हैं, यानी कि पुरानी हो गई हैं। सम ब्रास, कुछ पीतल के बर्तन देखता हूँ, एंड स्टेप, कुछ ऐसी चीज़ें भी देखता हूँ जो कहाँ रखी हैं, up at the holy and, पवित्र स्थान जहाँ पे है वहाँ पर रखी हुई, यानी कि आ, आपके चर्च में जीसस क्राइस्ट के सामने रखी हुई है, वो मैं देखता हूँ। And the small neat organ, और क्या देखता हूँ, छोटा सा सब बिल्कुल क्लीन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट देखता हूँ। एंड अ टेंस, लेकिन इसके अलावा वहाँ पर क्या है, क्योंकि अब देखिए यहाँ पे ये बताया गया क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, तो सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद में कोई भी वहाँ नहीं जाता था, हर जगह शांति शांति थी, चर्च बिल्कुल, अ, जैसे कि खंडहर जैसे बन गए थे। तो वहाँ क्या था, कवि कह रहा है and a tense musty unignorable silence, और वहाँ पर टेंस से यानी टेंशन से मुक्त मस्टी अनइग्नोरेबल साइलेंस दिखाई पड़ रही थी, सुनाई पड़ रही थी। और वो साइलेंस कैसी थी, brewed God knows how long, जो उत्पन्न हुई थी किस वजह से, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था और भगवान ही जानता है हाउ लॉन्ग, कितने समय तक और साइलेंस रहेगी और इस चर्च में कोई नहीं आएगा। इस चर्च में मतलब किसी भी चर्च में कोई नहीं जा रहा था, क्योंकि जो स्थिति थी वो बहुत ही भयानक थी देश की।
हेटलेस आई टेक ऑफ, और जैसे कि कोई जाता है किसी के ऑनर में अपनी टोपी ले, सॉरी, तो आगे पढ़ते हैं कि हेटलेस आई टेक ऑफ, कोई व्यक्ति कहीं चर्च में जाता है तो सम्मान के लिए अपनी टोपी को उतार देता है, टेक ऑफ कर देता है, लेकिन उसके पास टोपी नहीं है तो उसने क्या किया, my cycle clips in awkward reverence, मतलब सम्मान में मैंने अपनी साइकिल क्लिप्स को उतार दिया। एंड मूव फॉरवर्ड, आगे बढ़ा, and run my hand around the fort font. Font एक पात्र होता है जिसमें पवित्र जल होता है, उसके चारों ओर मैंने अपने हाथों को फहराया, फैलाया। And from where I stand, मैं वहाँ खड़ा रहा। The roof looks almost new, और मैंने देखा कि छत बिल्कुल नई सी दिख रही थी, क्लीन्ड थी, कुछ रिस्टोर्ड थी। सम वन वुड नो, लेकिन कोई और जान सकता है कि ऐसा क्यों था। I don't know, मैं नहीं जान सकता हूँ क्योंकि मैं यहाँ आता ही नहीं हूँ, कभी कभार ही चर्च में आता हूँ। फिर मैंने क्या किया, माउंटिंग द लेक्टर्न, जहाँ से मतलब स्पीच बोली जाती, मैं वहाँ पर चढ़ा, माउंटिंग में चढ़ा। And I pursue a few, और मैंने क्या किया, वहाँ पे जो बुक स्मॉल वर्सेस की बुक्स रखी थी, हेक्टरिंग मतलब जैसे कि हम लोग संस्कृत में आ, क्या बहुत टफ टफ स्टैंजाज होते हैं तो हम लोग नहीं पढ़ पाते हैं, वैसे ही कुछ टफ स्टैंजाज हैं पोएम्स के, तो उसने क्या किया, आई परस्यू पर आई परयूज अ फ्यू, मैंने कुछ हेक्टरिंग लार्ज स्केल वर्ड्स पढ़ी एंड प्रोनाउंस ने प्रोनाउंस किया, और उसके बाद में बोला हेयर एंडेड कि अब ख़त्म हो गया, यानी वो पढ़ नहीं पा रहा था। मच मोर लाउडली और that I did mean, वो कह रहा है कि मैंने तो बहुत तेज़ी से पढ़ा, बट मेरा ऐसा मतलब नहीं था कि मैं गॉड को नाराज़ करूं, बट ऐसे ही मैंने तेज़ी से उसको पढ़ लिया। और तेज़ी से जब मैंने पढ़ा तो क्या हुआ, क्योंकि वहाँ चर्च में कोई था नहीं, तो द इकोज स्निगर ब्रीफली, तो उसकी गूंज स्निगर की तरह धीरे धीरे, धुएं की तरह धीरे धीरे उसके पास तक आई, यानी कि उसकी आवाज़ उसको ही सुनाई पड़ी। And back at the door I, और उसके बाद दरवाजे के पीछे मैं गया, बुक पर साइन किया, डोनेट एंड आयरिश सिक्सपेंस, मैंने डोनेट किया Irish sixpence, and reflect the place was not worth stopping for, और मुझे ऐसा लगा कि ये जो चर्च का प्लेस है मेरे लिए योग्य नहीं था यहाँ पे रुकने के लिए। वो उसे ऐसा क्यों लग रहा है, क्योंकि इतनी भयावह स्थिति है दुनिया की सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद में, जिससे कि भगवान के ऊपर से, गॉड के ऊपर से सभी का बिलीव हट गया है। तो कवि आगे कह रहा है कि येट स्टॉप I did, फिर भी मैं यहाँ पे रुक गया। In fact I often do, और मैं प्राय रुक भी जाता हूँ। And always and much at a loss like this, लेकिन उसके बाद मुझे ऐसा लगता है कि अरे यहाँ पे रुकना बेकार ही हुआ। Wondering what to look for, मैं यहाँ क्यों भटक रहा था, किस व्हाट टू लुक फॉर, किस सर्च के लिए, किसकी सर्च के लिए मैं भटक रहा था। एंड वॉन्डरिंग टू, और क्या मैं और सोचता हूँ कि और भी ज़्यादा सोचता हूँ कि मैं किस लिए यहाँ पे आया। When churches fall completely out of use, तो कवि यहाँ कह रहा है कि जब कोई भी नहीं आएगा तो चर्च क्या बन जाएँगे, मतलब when churches fall completely out of use, क्योंकि कोई आएगा नहीं तो आउट ऑफ यूज हो जाएँगे, तब क्या होगा, उसके बाद उन चर्च में क्या होगा। कवि कह रहा है, इमेजिन कर रहा है कि what we shall turn them into, कि हम देम मतलब उन चर्चेस को किस चीज़ में बदल देंगे। If we shall keep a few cathedral chronically also, क्या हम लोग फ्यूचर में कुछ कैथेड्रल्स यानी चर्च को क्रॉनिकल सीक्वेंस में शो, शो के लिए कहीं रखेंगे, जैसे हम लोग जाते नहीं हैं कहीं पर, अ, चिड़ियाघर में या किसी, अम, जगह जहाँ शो पीस रखे होते हैं, मतलब पुराने ज़माने की चीज़ें रखी होती हैं। तो कवि कह रहा है कि इफ़ वी शैल कीप, क्या हम इन कुछ, अ, चर्च को क्रॉनिकल शो करने के लिए कहीं रखेंगे शो पीस में, उन, और उसमें क्या है पार्चमेंट, मतलब ज-, जैसे कि मैन्युस्क्रिप्ट होती है, हस्तलिपि, क्या उसको हम, अ, पार्चमेंट को, प्लेट को, पिक्स जिसमें मतलब छोटी छोटी प्लेट्स होते हैं, बर्तन होते हैं जिसमें प्रसाद दिया जाता है लाइक केक वगैरह, तो क्या इन सब चीज़ों को लॉक्ड करके केसेस में रखेंगे, उस, उनको शो करेंगे, क्योंकि वहाँ पर तो अब कोई आता ही नहीं है चर्च में। या फिर क्या करेंगे, and let the rest rent free to rain, या हम, अ, मतलब कि रेंट फ्री, मुफ्त में यहाँ पर रहने के लिए क्या हो जाएगा, आश्रम जैसा खुल जाएगा, जो कोई भी भीगता हुआ बारिश में आएगा तो रेस्ट करेगा, या भेड़ों के लिए, अ, मतलब स-, शरणास्थल बना दिया जाएगा उसे। या फिर shall we avoid them as unlucky places, क्या हम इन, इन चर्चेस को अवॉइड करेंगे कि ये तो बहुत ही अनलक्की प्लेसेस थी। अनलक्की प्लेसेस क्यों? क्योंकि इन यहाँ आने पर भी कोई भी उन्हें सुकून नहीं मिला। आई थिंक आपको हमारी पोएम समझ में आ रही है। आपको ये सोच के चलना है कि इसमें कवि ये कह रहा है कि अब कोई भी चर्च में नहीं जाता है, सबका गॉड से बिलीव उठ गया है, और उसके बाद चर्च का क्या होगा, कवि ये कह रहा है। देखते हैं हम लोग आगे। और after dark will dubious women come to make their children touch a particular stone, pick simples for a cancer और on some advice night see walking a dead one, power of some sort or other will go on in games, in riddles, seemingly at random, but superstition like belief must die, and what remains when disbelief has gone, grass, weedy pavement, brambles, buttress and sky. और आफ्टर डार्क मतलब, और आफ्टर डार्क मतलब क्या पता रात्रि के बाद में कुछ ड्यूबियस, कुछ संदेहजनक औरतें वहाँ आएँगी। कहाँ पर? चर्च में। क्यों आएँगी? क्योंकि उन्हें अंधविश्वास जिसे कहते हैं, टू मेक देयर चिल्ड्रन, अपने बच्चों को लेके आएँगी, टच अ पर्टिकुलर स्टोन, कोई स्टोन को टच कराएँगी कि उनका बच्चा ठीक हो जाएगा, या कुछ पिक सिंपल्स, कुछ जड़ी बूटियाँ लेंगी वहाँ से लेंगी फॉर अ कैंसर, किसी दवा के मतलब किसी डिसीज़ के लिए वहाँ से वो उठाएँगे आके, तोड़ेंगे आके। और ऑन सम एडवाइस, क्योंकि उन्हें एडवाइस दिया था किसी ओझा ने कि नाइट शी, कि रात में वहाँ पर क्या तुम लोग देखोगे, वॉकिंग अ डेड वन, की डेड बॉडी वहाँ पे चलते हुए तुम लोग देखोगे, इस तरह की चीज़ें वहाँ दिखाई देंगी। अच्छा, इसका मतलब ये है कि वो अंधविश्वास को फॉलो करते हुए कुछ लोग यहाँ पर आने लगेंगे।
क्योंकि गॉड का तो कहीं एग्जिस्ट ही नहीं रह जाएगा, इसलिए कवि कह रहा है। पावर ऑफ एग्जिस्टेंस नहीं रह जाएगा, sorry, power of some sort or other will go on. ठीक है, इस तरह की कुछ शक्तियाँ और भी चीज़ें वहाँ पे घटित होने लगेंगी जब गॉड के लिए कोई आएगा नहीं पूजा पाठ करने। तो इन गेम्स, कई तरह के गेम्स वहाँ पे होंगे, रिडल्स होंगे, सीमिंगली एट रैंडम, मतलब ऐसा प्रतीत होता है प्राय वहाँ पर इस तरह से चीज़ें होने लगेंगी। तो कवि कह रहा है but superstition like belief must die, कि अगर जो है भगवान पर बिलीफ मर जाएगा तो सुपरस्टिशन अंधविश्वास भी मर जाएगा, मस्ट डाई वो भी मर जाएगा। And what remains when disbelief has gone, कवि कह रहा है कि अगर अंधविश्वास ही, डिसबिलीफ ही चला गया तो फिर बचेगा क्या? तो कवि कह रहा है वहाँ क्या बचेगा, grass, weedy pavement, brambles, buttress sky, घास बचेगी और घास फूस वाले पेवमेंट मतलब खड़ंजा जिसको कहते हैं वो बचेगा, ब्रैम्बल्स कुछ झाड़ियाँ बचेंगी, बटरेस झाड़ियों को मतलब जो सहारा देते हैं वो पेड़ बचेंगे, आसमान, बस यही सब चीज़ें बचेंगी, गॉड और उस पर बिलीव नहीं बचेगा। चलिए आगे देखते हैं, अ शेपलेस रिकॉग्नाइजेबल ईच वर्क, है ना। और क्या है, बिना आकार की चीज़ें होंगी जिसे प्रत्येक सप्ताह में कोई भी पहचान नहीं पाएगा कि भाई ये है क्या। क्यों? क्योंकि जब कभी जब लोग आते थे चर्च में तो एक पर्पस लेके आते थे पूजा पाठ करने, but a purpose more obscure, वहाँ आना ही जब पर्पस ही, उद्देश्य ही अनिश्चित है, क्योंकि उनके जीवन में कुछ रह ही नहीं गया तो वहाँ पे उन्हें कुछ दिखेगा भी नहीं। कवि कहता है I wonder who will be the last, वो, वो आश्चर्य करता है कि कौन सा आखिरी बंदा होगा, पर्सन होगा जो वहाँ जाएगा। कहाँ? Church. And the very last, वो सबसे लास्ट होगा, टू सीक दिस प्लेस, और वो सर्च करते हुए आएगा इस प्लेस को, चर्च को। फॉर इट वॉज कि, इट वॉज कि ये क्या था, वन ऑफ द क्रू, उस उन, उन भीड़ों में, मतलब जो चर्च में से एक, वो चर्च में से ऐसा चर्च था, बहुत से चर्चेस में ऐसा चर्च था जो अभी नहीं मिल रहा है, बट वो आएगा उस प्लेस में, टैप टैप करेगा एंड जॉट नोट करेगा, जैसे नहीं होता खंडहर देखने के लिए लोग आते हैं, वैसे ही कवि कह रहा है कि कोई व्यक्ति आएगा, टैप करेगा, उसको थपथपाएगा, नोट करेगा, and know what rude lofts पर, और जानेगा कि वो रूड लॉफ्ट्स कहाँ गए जिस पर जीसस क्राइस्ट को लटकाया जाता है, मतलब पोल्स जो होते हैं वो कहाँ चले गए, वो सब गिनेगा। सम र्यून बिबर्स, कुछ र्यून बिबर्स को देखेगा, रैंडी, और वो किसके लिए शौकीन होगा, एंटिक मतलब प्राचीन चीज़ों का शौकीन होगा तो वो आएगा। और क्रिसमस एडिक्ट होगा, मतलब क्रिसमस से का मतलब एडिक्शन मतलब होता है क्या कहते हैं, लत लगना होता है, मतलब वो उसको चाहता है कि जैसे नहीं हम लोग कहीं जाते हैं, किसी गुफा में ढूँढने जाते हैं, क्या क्या चीज़ें देखते हैं, मतलब जिसका जो इंटरेस्ट है, तो ऐसा ही कोई व्यक्ति आए जिसका कि जो व्यक्ति आएगा सम र्यून बीवर्स, कुछ र्यून बीवर्स देखेगा, एंड रेंडी फॉर एंटिक, वो प्राचीन का चीज़ों का शौकीन होगा, क्रिसमस का एडिक्ट होगा, काउंट करेगा on a whiff. Whiff means होता है एक आ बनना, जैसे हाफने की आवाज़, यानी कि जब वो बोलेगा उस खंडहर रूपी चर्च में तो उसकी आवाज़ उसको सुनाई पड़ेगी, उसको काउंट करेगा। कुछ गाउन एंड बैंड्स को काउंट करेगा, कुछ ऑर्गन पाइप्स होंगे, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होंगे, उनको काउंट करेगा। एंड मेर मीन्स कुछ जैसे सुगंधित चीज़ें होती हैं उनको वहाँ देखेगा कि क्या क्या चीज़ें हैं। और will he be my representative, शायद से वो मेरा रिप्रेजेंटेटिव होगा, कभी कह रहा है। फिर आगे कभी कहना चाहता है bored ununiform knowing the ghostly, वो बोर्ड भी होगा, अन अनइनफॉर्म्ड होगा, मतलब उसके पास कोई ज़्यादा नॉलेज नहीं होगी। बट वो क्या जानने आएगा, घोस्टली स्लेट, भूत वहाँ रहते हैं कि नहीं, वहाँ क्या है क्या नहीं, डिस्पर्स, वो क्या क्या चीज़ें वहाँ पे बिखरी हुई हैं, या tending to this cross of ground. Okay, वो क्या देखेगा, मतलब ग्राउंड के चारों ओर जो क्रॉस है उसकी तरफ झुकेगा और क्या देखेगा, थ्रू सबर्ब्स की शहर के बाहरी तरफ क्या क्या चीज़ें हैं, बिकॉज इट हेल्ड अनस्प्लिट, क्योंकि अब क्या है, इट मतलब जो चर्च है वो अनस्प्लिट हो गया है, सो लॉन्ग, बहुत लंबे समय तक वहाँ कोई नहीं आया है। And equably what sense is found, मतलब अब वहाँ पे क्या वो पा सकता है, ओनली इन सेपरेशन, अलगाव है लोगों से। वहाँ पे लोग जब आते थे तो किस लिए आते थे, मैरिज के पर्पज से आते थे, बर्थ के पर्पज से आते थे, डेथ जब होती थी तब आते थे। एंड थॉट्स ऑफ दीज, इस तरह से जब चीज़ें होती थी तब वहाँ आते थे। फॉर हुम वॉज बिल्ड, इसीलिए चर्च को बनाया गया था, दिस स्पेशल सेल को, इस स्पेशल चर्च को। बट अब क्या है, for though I have no idea, अब मेरे पास कोई भी विचार नहीं है कि what this acquitted frosty barn is worth, कि भाई ये जो फ्रॉस्टी एक्यूटेड चर्च है वो किस लिए योग्य है, क्योंकि वहाँ पे कोई आता ही नहीं है, ये सब चीज़ें ही नहीं होती हैं। So it pleases me to stand in silence there, इसलिए यहाँ पे साइलेंस है और यह मुझे सुखद रूप से महसूस होता है कि मैं यहाँ खड़ी रहूँ। A serious house on serious earth is it is, और ये जो प्लेस है वो एक सीरियस हाउस है इस सीरियस अर्थ में। In whose blunt air all our compulsions में, जिसके ये जो मिश्रित हवाएँ हैं, जो मिश्रित हवाएँ हैं तो वो क्या है, वहाँ पर कंपल्सन्स मीट होते हैं, मतलब लोगों की भावनाएँ मिलती थी जहाँ आके लोग आके कुछ अच्छा महसूस करते थे। बट आर रिकॉग्नाइज, लेकिन अब क्या पहचाने जाते हैं, क्योंकि रोब्ड मीन्स उन चीज़ों ने कपड़े पहन रखे हैं, कैसे डेस्टिनी के, मतलब अब तो किसी भाग्य पर ही सभी लोग हो गए हैं, क्योंकि जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उसके बाद लोगों ने क्या किया, विश्वास ही करना बंद कर दिया गॉड पर। तो कवि कह रहा है कि and that much never can be absolute, कि अब तो भले ही मतलब कि लोगों का आना जो है बंद हो गया है, लेकिन कभी भी वो एब्सोल्यूट नहीं होंगे, मतलब फेथ भगवान पर नहीं जाएगा, फेथ तो भगवान पर बना ही रहेगा। Since someone will forever be surprising, क्या पता कोई आए वहाँ पे और सरप्राइज हो जाए। अ हंगर इन हिमसेल्फ, क्या पता स्वयं में वो भगवान के लिए भूखा हो, गॉड के बातों के लिए भूखा हो। And to be more serious हो वहाँ जाने के लिए। And gravitating with its to this ground, क्या पता वो वहाँ जाए ग्राउंड में और अपने आपको ग्रेविटेट करे। Which he once heard was proper to grow wise in, क्या पता आगे कोई व्यक्ति ये सुने कि ये बहुत सही जगह है बुद्धिमान होने के लिए। If only that so many dead lie around, जहाँ पर बहुत सारे डेड लोग लेटे हुए हैं। यानी चर्च में जो है आपका ग्रेवयार्ड भी होता है, कब्रिस्तान भी होता है। तो कवि लास्ट में देखिए ये कहना चाह रहा है कि देखिए पहले तो लोग जो है आ, क्या करते हैं कि गॉड के प्रति अपने बिलीफ को तोड़ देते हैं। इस पूरी पोएम में यही कवि ने बताया कि क्या पता चर्च ऐसा हो जाएगा, खंडहर बन जाएगा, वहाँ कोई जाएगा नहीं। लेकिन लास्ट में कवि ये कहता है कि कितना भी कुछ हो जाए लेकिन लोगों का जो फेथ है भगवान से कभी भी हट नहीं सकता है। तो I think कि आपको ये पोएम समझ में आई होगी। और if you like this video so please share, comments and subscribe my channel. Thank you.